श्रीमाद होम रेमेडीन्स में आपका स्वाज़त है और हम आपको बताएंगे कंदू जिससे काशी फल भी कहा जाता है उसके अंदर क्या गुन है और उसके क्या फाइदे है कंदू में मुखरूप से बीटा कैरोटीन पहे जाता है जिससे विटामिन ए मिलता है पीले और संत्री कंदू में करोटीन की मात्रा जो है वो अपिच्छा पृत जादा होती बीटा कैरोटीन एंटी ऑक्सडेंट होता है जो शरीर में फ्री रैटिकल से निबटने में मदद करता है कंदू ठंडर पहुचाने वाला होता है इसे डेंटल की ओर से काट कर तलवो पर अगणने से शरीर की गर्मी खत्म होती है कंदू लंबे समय के बुखार में भी असरकारी होता है इसे बदन की जो हरारत है वो दूर होता है अब ठकावट आपकी दूर करेगा कंदू के बीच भी बहुत गुलकारी होते है कंदू इसके बीच विटामिन सी और ए आइरन, कैल्सियम, मैगनेशियम, फॉस्फोरस, पोटैसियम, जिंग, प्रोटीन और फाइवर यादी के भी अच्छे सोथ होते है या बलवर्दर, रत, जो पेट साफ करता है पित वो वायुविकार दूर करता है और मस्तिस के लिए भी बहुत फाइदेमन है प्रियोग में पाया गया है कि कंदू की छिलके में भी एंटी बैक्टेरिया तत होते है जो संक्रमन फैलाने वाले जिवानियों से रच्छा करता है कंदू का अरज भी सहित के लिए बहुत फाइदेमन होता है या मुत्रवर्दक होता है और पेट संबंधी गरबडियों में भी लाबकारी रहता है यह खूल में सरकरा की मात्रा को यंद्रित करने में साहिब होता है और अग्नाश्य को भी सक्रिय करता है इसी वज़े से चिक्त्सक मदू में के रोगियों को कद्दू के सेवन की सला देते हैं प्रोस्ट्रेट ग्रंथी के रोग में 30 ग्राम कद्दू का बीच छिलका रहित तब यह परसी के लिए और खाएं ऐसा दिन में आप दीन बर कीजिए इन बीजों में फ्रैट टू स्ट्रोल तब तो कि उपस्ती से प्रोस्ट्रेट ग्रंथी शिकूड कर मुत्र बिना रुकावट खुल कर आने लगता है तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपनी कमेंट दीजिए धन्यवाद